पूर्ण परमात्मा को पाने तथा उसका वास्तविक लाभ प्राप्त करने के लिए पवित्र बाइबल में प्रमाण है कि प्रभु ने मनुष्य को अपना ही स्वरूप बनाया। छह दिन में सृष्टि रचकर सातवें दिन विश्राम किया। कुरान शरीफ में प्रमाण है कि हजरत मोहम्मद को खुदा स्वयं कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें उस परमात्मा की महिमा बताने के लिए भेजा है। वो परमात्मा कबीर है जिसने छह दिन में सृष्टि रची तथा सातवें दिन तख्त पर जा विराजा। उसकी खबर किसी बाखबर से पूछ कर तो देखो। कृपया अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal ji महाराज के अमृत वचन।
दर्शकों, जगत गुरु Sant Rampal ji महाराज के अद्भुत अलौकिक सत्संग प्रवचनों ने हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि विश्व में एक आध्यात्मिक ज्ञान की क्रांति ला दी है। लाखों श्रद्धालुओं ने हमें इन सत्संगों के प्रसारण के लिए बधाई पत्र भेजे हैं। इसके साथ-साथ कुछ श्रद्धालुओं ने कुछ शंकाएं भी हमारे को भेजी हैं। हमने उन सब श्रद्धालुओं की शंकाओं के निवारण के लिए Sant Rampal ji महाराज से भेंट की तथा महाराज जी से उन सभी शंकाओं का निवारण जाना जिसकी जिज्ञासा हमारे दर्शकों में बनी हुई है। तो आइए अब जानते हैं परम पूज्य जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal ji महाराज से आपकी हर शंका का समाधान। महाराज जी, गीता अध्याय 15 के श्लोक 4 में कहा है कि तत्वदर्शी संत की प्राप्ति के पश्चात उस परम पद की खोज करनी चाहिए कि जहां जाने के पश्चात प्राणी फिर संसार में लौटकर वापस नहीं आता। उस परम पद को प्राप्त करने की कौन सी साधना है, इसका प्रमाण कहाँ है? तथा जो भक्ति विधि व मंत्र आप जी बताते हैं, इसका प्रमाण बताइए कि अन्य किस संत ने इस साधना से मोक्ष प्राप्त किया है। महाराज जी, तत्व ज्ञान क्या है, कृपया प्रमाण सहित बताइए।
श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर आठ के तेरह में मंत्र में लिखा है, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारण माम अनुसमरण ये प्रयाति तजन देहम स याति परमाम गतिम। मुझ ब्रह्म का केवल एक ओम मंत्र है और जो इसकी अंतिम सांस तक इस ओम नाम का सिमरण करता हुआ जाता है तो ओम नाम से मिलने वाली जो परम गति वो प्राप्त हो जाती है। ओम नाम से मिलने वाली परम गति कौन सी है? ब्रह्म, ब्रह्म का मंत्र है, ब्रह्मलोक प्राप्त होता है। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर सोलह में यह भी स्पष्ट किया है कि ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी फिर जन्म मृत्यु में आते हैं, तो वो स्थिर नहीं है, वो परम गति नहीं हुई, वो, वो मोक्ष नहीं हुआ जो गीता अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर चार में वर्णित है कि उसके पश्चात परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर लौट कर कभी संसार में नहीं आते। तो आज दास आपको ये क्लियर करना चाहेगा कि वो कौन से मंत्र हैं जिनसे मोक्ष होगा, वो शास्त्र अनुकूल साधना कौन सी है। और ये कंसेप्ट जब क्लियर हो जाएगा पुण्यात्मा, तो अपने आप मन को जगह नहीं रहेगी कि तो बकवाद गढ़न की या किसी नकली संत के बीच में बढ़न की। कितनी कोशिश कर लिए आपके हृदय में वो उसका ज्ञान समावेगा नहीं। फिर आप भक्त बनोगे, फिर आप मोक्ष प्राप्ति करोगे, क्योंकि रास्ते में हमारे कोई काल के दूत दिशा चेंज कर देते थे। हम ठीक मार्ग पर चलाए भगवान ने, फिर दिशा बदल दी उन लोगों ने, हम धक्के खाते फिर रहे आज तक। तो दास ऐसा ज्ञान देगा उस GOD गिवन ज्ञान कबीर भगवान का कि आपके सामने ब्रह्मा विष्णु महेश आ जाएंगे, उनको फेल कर दोगे आप। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि हमारे पवित्र सदग्रंथ जिनको हम शिरोधार्य मानते थे वो कौन सा मंत्र बताते थे और हमारे नकली धर्मगुरु हमें कौन से मंत्र रटवाते थे। श्रीमद् भगवद गीता में और वेदों में जो मंत्र है वो, वो शास्त्र अनुकूल साधना, उसके अतिरिक्त कोई बनाता वो सा-, सत साधना नहीं है। अब ये प्रश्न हो गया कि ब्रह्म का ओम नाम जाप है इस गीता ज्ञानदाता का, वेद ज्ञानदाता का, और ये ब्रह्मा विष्णु महेश का पिता है। ये है कौन? ये खुद कहता मैं ब्रह्म हूं। अब इसका निष्कर्ष श्री देवी भागवत करेगी। एक समय राजा हिमालय को स्वयं ये देवी परमात्मा के बारे में ज्ञान प्रचार कर रही थी, तो उसने क्या बताया है कि दुर्गा कितना नॉलेज रखती है। वो कहती है केवल एक ब्रह्म है, ब्रह्म की पूजा करो और ओम उसका मंत्र है, ओम के जाप से ब्रह्म लोक प्राप्ति कर जाओगे, तुम्हारा कल्याण हो। अब देखो श्रीमद् देवी भागवत सचित्र मोटा टाइप गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है। संपादक हनुमान प्रसाद पोदार, चिमनलाल गोस्वामी, और ये यहां से प्रकाशित है और मुद्रित है गीता प्रेस गोरखपुर से। इसके हम पांच सौ बैसठ पृष्ठ पर आपको ले चलते हैं। ये देखिएगा, ये सातवां स्कंद है। सातवां स्कंद संक्षिप्त देवी भागवत पांच सौ बैसठ पृष्ठ पे है।
देवी के द्वारा हिमालय को ज्ञानोपदेश, ब्रह्म स्वरूप का वर्णन। श्री देवी जी कहने लगी, पर्वतराज, ये पहले तो अपने बारे में कहती है, फिर कहती है नहीं, अर्थ यदि तुम्हें पूर्ण मोक्ष चाहिए तो यहाँ बताती है उस ब्रह्म का क्या स्वरूप है, यह बतलाया जाता है। जो प्रकाश रूप सबके अत्यंत समीप में स्थित, हृदय रूप गुहा में स्थित होने के कारण गुहाचर नाम से प्रसिद्ध है, महान पद अर्थात परम प्राप्य है। अब यहाँ थोड़ा सा लेंगे, वह परम सत्य और अमृत अविनाशी तत्व है सौम्य। उस वेदने योग्य लक्ष्य का तुम वेदन करो, मन लगाकर उसमें तन्मय हो जाओ। सौम्य उपनिषद में कथित महान अस्त्र धनुष लेकर उस पर उपासना द्वारा तीक्ष्ण किया हुआ बाण संधान करो और फिर भावनागुत चित्त के द्वारा उस बाण को खींचकर उस अक्षर रूप ब्रह्म को ही लक्ष्य बनाकर वेदन करो। प्रणव ओम धनुष है, जीवात्मा बाण है और ब्रह्म को उसका लक्ष्य कहा जाता है। अब यहाँ कहा, उस एकमात्र परमात्मा को जाने। देवी अपनी पूजा भी मना करती है, मेरी भी नहीं करनी, केवल केवल एकमात्र परमात्मा को ही जाने, दूसरी और सब बातों को छोड़ दे। यही अमृत रूप परमात्मा के पास पहुंचाने वाला पुल है। संसार समुद्र से पार होकर अमृत स्वरूप परमात्मा को प्राप्त कराने का यह सुलभ साधन है। आगे इस आत्मा का ओम के जप के साथ ध्यान करो। इससे अज्ञान में अंधकार से सर्वथा परे और संसार समुद्र से उस पार जो ब्रह्म है उसको पा जाओगे, तुम्हारा कल्याण हो। ओम नाम का जाप करो और ब्रह्म की प्राप्ति हो जाएगी। वो ब्रह्म रहता कहाँ है? वह यह सबका आत्मा ब्रह्म, ब्रह्मलोक रूप दिव्य आकाश में स्थित है, वो ब्रह्मलोक में रहता है। अब इससे क्या सिद्ध हुआ कि ओम नाम ब्रह्म का है, काल का है, ज्योत स्वरूपी निरंजन कहा संतों ने इसको काल कहा। गीता अध्याय नंबर 11 के श्लोक 32 में स्वयं कहता मैं काल हूं अर्जुन, और सबका नाश करने के लिए अप्रवृत्त हुआ हूं। हमारी तो बुद्धि पर पत्थर पड़ रहे थे, हम काल की पूजा कर रहे थे। अब ओम नाम के जाप से कहाँ गए? ब्रह्मलोक में। देवी ने देवी पुराण में स्पष्ट कर दिया। ये ये सही ज्ञान है, वेदों वाला ज्ञान है ये। अब ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी पुनरावर्ती में उनकी जन्म मृत्यु होती है। देखिएगा, अब श्रीमद् भगवद गीता हम आपको दिखाएंगे।
आठवें अध्याय का आपको सोलहवां मंत्र दिखाते हैं, तेरहवां मंत्र ये देखिएगा। ये है गीता, श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर आठ का और श्लोक नंबर तेरह नीचे। इसमें ये गीता ज्ञानदाता ब्रह्म ही है, ब्रह्मा विष्णु महेश का पिता है ये। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म विहारण माम अनुसमरण ये प्रयाति तजन देहम सयाति परमाम गतिम। मुझ ब्रह्म का ये है माम ब्रह्म, मुझ ब्रह्म का ओम इति एकाक्षरम, केवल ये एक ओम अक्षर है यह है, और उच्चारण करके सिमरण करता हुआ ये प्रयाति तजन देहम, जो शरीर छोड़कर जाते जाता है, सयाति परमाम गति। ओम से मिलने वाली परम गति, इस ओम से मिलने वाली परम गति प्राप्त होती है। क्या होती है? ये सिद्ध हो गया कि ब्रह्म को प्राप्त हो गया, वो ब्रह्म लोक में रहता है, यानी ब्रह्म लोक प्राप्ति। गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक सोलह में क्या कहा है? आठ के सोलह में कहा कि अर्जुन ब्रह्मलोक पर्यंत, ब्रह्मलोक तक सभी लोग पुनरावर्ती में हैं। यहाँ देखो पुनरावर्ती का इन्होंने यहाँ आगे विवरण दिया है। पुनरावर्ती माने जिनको प्राप्त होकर पीछे संसार में आना पड़े, ऐसे पुनरावर्ती कहते हैं। अब इन्होंने यहाँ अड़ंगा अड़ाया है कि हे कुन, परंतु हे कुंती पुत्र, अनुवाद गलत किया है, मुझको प्राप्त होकर पुनर्जन्म नहीं होता। अब गीता ज्ञान दाता ब्रह्म है, और गीता ज्ञान दाता दूसरे अध्याय के बारहवें श्लोक में कहता है कि अर्जुन ये ना सोच कि हम अभी पैदा हुए हैं तो पहले भी थे और आगे भी रहेंगे। ये देखो अध्याय नंबर दो का और श्लोक नंबर आपको बारह दिखाते हैं, ये बारह। इसमें कहा कि न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था अथवा तू नहीं था अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और नहीं ऐसा है कि इसे आगे हम सब ना रहेंगे। अब देखें चौथे अध्याय के पांच और नौ में ये खुद कहता अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके, तू नहीं जानता मैं जानता हूं। ये देखिएगा अध्याय नंबर चार का और श्लोक नंबर श्रीमद् भगवद गीता श्लोक नंबर पांच में लिखा है, इसका अनुवाद यहाँ पर है। हे परंतम अर्जुन, मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको तो नहीं जानता, मैं जानता हूं। और नौ में कहा है कि मेरे जन्म, मेरे जन्म और कर्म दिव्य हैं, अलौकिक हैं।
यानी जन्म मृत्यु तो है ही। और दसवें अध्याय के दूसरे श्लोक में खुद कहता है कि मेरी उत्पत्ति को, ये खुद कहता है दसवें अध्याय के दूसरे श्लोक में कि मेरी उत्पत्ति को, अर्थात इसकी उत्पत्ति तो हुई है, ये देवता लोग नहीं जानते, ये ब्रह्मा विष्णु महेश इसके पुत्र हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश से सारा संसार आगे इस आकार में हम जन्मे हैं, तो ब्रह्मा विष्णु महेश अपने पिता की उत्पत्ति कैसे जानेगा और कैसे हम जान पाएंगे फिर अपने पिता की उत्पत्ति? तो दादा बतावेगा पिता की उत्पत्ति। तो उस दादा ने आके बता रखी बाबा ने, कबीर भगवान ने, जो सबका जनक है, इन सब की उत्पत्ति बता रखी है। ये देखिएगा अध्याय नंबर दस का श्लोक नंबर दो, अध्याय नंबर दस और श्लोक नंबर दो, इसमें कहा कि मेरी उत्पत्ति को, मेरे प्रभाव मन उत्पत्ति को, आगे कुछ भी कहें, न देवता लोग जानते हैं और न महर्षि जन जानते, क्योंकि मैं सब प्रकार से देवताओं का और महर्षियों का आदि कारण हूं। ये मेरे से जन्मे हैं, ये देवता और ये महर्षि, ये और ये सभी मुझसे उत्पन्न हुए, ये इनका पिता है। अब इसे सिद्ध हो गया कि इसकी जन्म मृत्यु तो होती ही है, जन्म तो है ही। और ये खुद कहता है मेरे तेरे बहुत से जन्म हो चुके। और यहाँ जो अनुवाद इन्होंने किया आठवें अध्याय के सोलहवें श्लोक में कि ब्रह्मलोक पर्यंत सभी पुनरावर्ती में है, परंतु मुझे प्राप्त होकर फिर पुनर्जन्म नहीं होता, ये कोई तुक बना? ये खुद ब्रह्मलोक में रहता है, ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी जन्म मृत्यु मारे हैं, स्पष्ट हो रहा है। इसका अर्थ ये है कि अर्जुन जो ये नहीं जानते कि मुझे प्राप्त का भी पुनर्जन्म होता है, वो मूर्ख ब्रह्मलोक की साधना करते हैं और ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी फिर पुनरावर्ती में होते हैं। इसका अर्थ ये बना है, इन्होंने गलत अनुवाद रखे। अब ये स्पष्ट हो गया कि श्रीमद् भगवद गीता और ये चारों पवित्र वेद, ये GOD गिवन स्पिरिचुअल नॉलेज है, इनका एक जैसा इसके अंदर गुण धर्म है। और जो अन्य पुराण हैं वो वेदों से मेल खाते हैं तो नो प्रॉब्लम, वो तो ज्ञान वेदों वाला है, सही है। और फिर सूक्ष्म वेद इन सबसे को मेल करेगा। अब इसमें कंप्लीट नॉलेज नहीं है। जैसे सूक्ष्म वेद के अंदर परमात्मा ने स्पष्ट लिखा हुआ है, जैसे एक सूक्ष्म वेद में कबीर परमेश्वर जी का एक शब्द है, करने नो दीदार महल में प्यारा है। और इस शब्द को लेकर पूरा राधा स्वामी पंथ अर्जी की गांठ लेकर पंसारी बन गया।
और कहते हैं नकल में भी अकल की आवश्यकता होती है। इन्होंने वो मंत्र सेलेक्ट कर दिए इस ग्रंथ से, इस पवित्र अमृतवाणी से, जो पांचों काल के जाप है, और जो मूल मंत्र इसके अंदर विद्वान वह छोड़ दिए जो दास आपको देता है। आपको इन राधा स्वामी वालों की ही पुस्तक से दिखाता हूं कि इन्होंने हल्दी की गांठ प्राप्त कर ली भगवान की वाणी से। और गरीबदास साहिब जी को परमात्मा ने यथार्थ ज्ञान दिया। उन्होंने अपनी अमृतवाणी में कहा है कि बेखों के लश्कर फिरे ये बाणी चोर कठोर, और सतगुरु धाम ना पहुंचेंगे ये चौरासी के ठोर। परमात्मा की वाणी चुरा के KABIR SAHIB की, और ये उसको अपने हिसाब से गलत सेट करके कहते हैं कभी सतलोक नहीं जा सकते ये, क्योंकि इनके पास कंप्लीट ज्ञान नहीं है। अब देखिएगा, यह है संत मत प्रकाश भाग एक, संत मत भाग प्रकाश एक, और इसके, इसके कौन है राइटर? ये हैं बाबा सावन सिंह जी, महाराज सावन सिंह जी। और कहाँ से ये छपा है? संत मत प्रकाश भाग एक, महाराज सावन सिंह जी, राधा स्वामी सत्संग ब्यास। प्रकाशक है जगदीश चंद्र सेठी, सेक्रेटरी, राधा स्वामी सत्संग ब्यास, डेरा बाबा जैमल सिंह, पंजाब। ये सारे सर्वाधिकार सुरक्षित है। मुद्रक Ajanta offset and packaging limited. इसके देखिएगा, ये है परमात्मा की वाणी चुरा रखी इन्होंने, वाणी कबीर परमेश्वर की। ये सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी है। करने नो दीदार महल में प्यारा है, काम क्रोध मद लोभ विसारो, सील संतोष क्षमा सतधारो, मद मांस मिथ्या तज डारो, हो ज्ञान घोड़े असवार भ्रम से न्यारा है। दो तीन नेति बस्ती पाओ, आसन पदम युगत से लाओ, कुंभ कर रेचक करवाओ, पहले मूल सुधार कारज हो सारा है। अब यहां तक तो योगियों का बताया, फिर आगे बताया है कि मूल कमल दल चतुर बखानो और किलियम किलियंग, इन्होंने अपना आत्मा यही तो खेल था दाता का। धर्मदास मेरी लाख दुहाई, ये मूल ज्ञान कहीं बार न जाई। मूल ज्ञान बाहर जो पढ़ी, ये बिचली पीढ़ी हंस नहीं तरही। मूल ज्ञान तब तक छुपाई, जब लग द्वादश पंथ ना मिट जाई। तो परमात्मा ने यहाँ क्या है, ये किलियम है और लिख दिया किलियंग। जैसे आगे बताऊंगा उस समय आने पर। अब, अब यहां ये विचलित हो गए और ये शब्द है क्लियम जो दास आपको उपलब्ध कराता है। देखिएगा अब ये है, अब इसका वर्णन है परमात्मा की अमरवाणी में। ये जो चित्र आप देखिएगा, अपने आत्माओं जैसे अब आप बालक नहीं रहने देना दास ने आपको। जैसे पहले कहाँ सत्संग में जाते थे, पांच चार ये बात परमात्मा की वाणी ले लेते या अपने हिसाब से सेटिंग कर लेते, बगले रे बजले रे भगवान तेरा काम आवेगा, बजले रे भगवान तेरा काम आवेगा, ये गा के पांच चार बात और पाड़ के लापसी उठ जाया करते थे। अब ये तो हमने पता लग गया कि भगवान एक बहुत ही जरूरी है, हमारे जीवन का मूल उद्देश्य है। और ये भी हमें पता है कि परमात्मा में क्या गुण है। जैसे किसी का रोग है और कोई कह रहा भाई खा ले दवाई रोग कट जाएगा, खा ले दवाई रोग कट जाएगा, ना तो उसने पता रोग क्या है और ना उस दी का पता, उसने गाय जाओ खा ले रे दवाई रोग कटेगा, खा ले रे दवाई रोग कटेगा। अब हमने पहले ये देखना है रोग क्या है और फिर उसकी औषधि कौन सी है, तो तब हम गीत गावें चाहे ना गावें, फिर फांकी लगावें, रोग कट जाएगा। अब सबसे पहले आपको ये विश्वास दिला, दिलाया जा रहा है कि कौन सी औषधि है जो इस रोग ने काटेगी। जग सारा रोग रे जिन सतगुरु वैद न जाण्या, जग सारा रोग रे। भाई जन्म मरण का रोग लगा है या तृष्णा बडरी खांसी, जन्म मरण का रोग लगा है या तृष्णा बडरी खांसी। आवागमन की डोर गले में या पड़ी काल की फांसी, ही जग सारा रोग रे। जिन सतगुरु वैद न जाण्या, जग सारा रोग रे। भाई देखा देखी गुरु शिष्य बन गए, किया ना तत्व विचारा। देखा देखी गुरु शिष्य बन गए, किया ना तत्व विचारा। गुरु शिष्य दोनों के सिर पे यू काल ठोके पंजारा, जग सारा रोग रे। जिन सतगुरु वैद न जाण्या, जग सारा रोग रे। भाई सच्चा सतगुरु कोई ना पूजे, परमात्मा कहते सच्चा सतगुरु, ये नकली सतगुरु थे। सच्चा सतगुरु कोई ना पूजे, इन झूठों जगपतियासी, इन झूठों पर विश्वास किए बैठे हैं। सच्चा सतगुरु कोई ना पूजे, इन झूठों जगपतियासी। अंधे की बाह गई अंधे ने, ये मार्ग कौन बतासी, जग सारा रोग रे।
जिन सतगुरु वैद न जाण्या जग सारा रो गया रे। फिर क्या निष्कर्ष बताते हैं परमात्मा? भाई सार शब्द सर जीवन बूटी गस गस अंग लगावे। सार शब्द सर जीवन बूटी गस गस अंग लगावे। कहें कबीर तुम सतकर मानो ये जन्म मरण मिट जावे, जग सारा रो गया रे। जिन सतगुरु वैद न जाण्या जग सारा रो गया रे। कि एक सार शब्द है, सार नाम है, वह सरजीवन बूटी है। और उस कहे कबीर तुम सतकर मानो यो जन्म मरण मिट जाए। तो वो जड़ी आज दास के पास है, वो सरजीवन बूटी, वो पूरा complete course all in respect आपके लिए छुपा कर रखा था इस युग के लिए। अब आपको विश्वास दिलाने के लिए कि ताकि आप दृढ़ होकर इस मार्ग पर चलो, कोई बीच में आपकी दिशा ना बदल दे, इसलिए आपको यहाँ बुलाया जाता है। पुणात्माओं, ये परमात्मा ने किया हुआ सारा खेल है, जीव के सतर का यहाँ कोई काम नहीं है। आप भी देख रहे हो, आपने और भी सत्संग देखे होंगे, वो सतल भी देखे होंगे, वहाँ कैसी व्यवस्था ये भी खूब जानते, कहीं कहने की आवश्यकता नहीं। अब ज्ञान भी दिखाएंगे आपको। अब ज्ञान देखो क्या है। अब ये जो दास आपको बताने जा रहा है कबीर परमेश्वर की अमर वाणी से, सच्चिदानंद ब्रह्म की वाणी में धार्मिक अनुष्ठान जो विस्तार से कहे गए हैं, उनमें से एक अंश है ये, देखिएगा। ये है, ये मूल कमल, परमात्मा बताने जा रहे हैं मूल कमल और गणेश देव किलियम जाप चतुर्थ पंक्ति मूल कमल। अब यहां भगवान क्या बता रहे हैं कि मूल कमल दल चतुर बखानो, मूल कमल में चार पंखड़ी बताऊं और किलियम जाप लाल रंग मानो। फिर क्या बताते हैं, देव गणेश तह रोप्यो थानो, रोप्या थानो, रिद्धि सिद्धि चंवर डुलारा है। फिर स्वाद चक्र सटदल बस्तारो, ब्रह्म सावित्री रूप निहारो, उल्ट नागनी का सिर मारो, तहा शब्द ओंकारा है। अब ये है स्वाद चक्र, ये है छह पंखड़ी का स्वाद कमल चक्र और सावित्री और ब्रह्मा और इसका ओम जाप है। अब यहाँ जो देखने की बातें हैं कि ये मंत्र जो हैं ये चाबी हैं, इन कमलों को खोलने के मंत्र हैं और इन मंत्रों से ये देवता प्रभावित होते हैं, ये अपना ज्यादा आकर्षित होते हैं। जैसे एक झोटा होता भैंसा, उसने भैंसा भैंसा करें जाओ कती नहीं देखे, अरे एक बार कर दे हुर्र नो देखेगा, तो वो हुर उसका मूल मंत्र है, उसके बस की बात नहीं कि टिका रह जा। तो ये मंत्र हैं इन देवताओं के मूल मंत्र हैं, वो हुर समझ लो, ये बोलते हैं चौकन्ने होते हैं। तो ये है, इससे लाभ जल्दी मिलेगा हमारे को। अब यहां देखना, अब यहां परमात्मा बता रहे हैं कि स्वाद चक्कर सट यानी छह पंखड़ी का विस्तारो, दल विस्तरो, ब्रह्म सावित्री रूप निहारो, उल्ट नागनी का सिर मारो, ता शब्दों का है। फिर क्या कहा है कि नाभि अष्ट कमल दल साजा, सेत सिंहासन विष्णु विराजा, और ता हरियंग जाप तास मुख गाजा, लक्ष्मी शिव आधारा है। अब ये देखिएगा तीसरा कमल, ये अष्ट कमल, अष्ट पंखड़ी का कमल है, नाभि कमल चक्र है, विष्णु और लक्ष्मी इसमें ये जाप है, हरियम जाप है। फिर आगे चलिए, द्वादश कमल हृदय के माही, जंग गौर शिव ध्यान लगाई, सोहम शब्द तहां धुन छाई, अर्गण करें जय जयकारा है। अब यहां देखिएगा, ये हृदय कमल में द्वादश पंखड़ी, हृदय कमल में बारह पंखड़ी हैं और शिव और पार्वती इसमें का ये इसका ये जाप है। फिर कंठ कमल में दुर्गा षोडश या सोलह पंखड़ी का ये कंठ कमल है, इसमें दुर्गा का निवास है और ये इसका जाप है। आगे ये अलग से है, ये और अलग, हम सिर्फ इतना लेंगे जितना हमें अब आपको बताना आवश्यक है। अब यहां तक हम आगे के द्वादश कमल हृदय के माही, जंग गौर शिव ध्यान लगाई, सोहम शब्द तहां दोन छाई, गण करें जय जयकारा है। फिर सट षोडश दल कमल कंठ के माही, और ताही मद बसे अविद्या बाई या दुर्गा, और हर हर ब्रह्मा चवर ढोराई तास, ये ये श्रीयंग है, ये रंग लिखा है इन्होंने, यहाँ श्रृंग नाम उचारा है। अब आगे देखो, ये है वो मूल मंत्र, हमारे इन कमलों से हमें बरी करेंगे, इस इन मंत्रों से हम कमाई करेंगे, साधना करेंगे और इन भगवानों को इनका दे देंगे इन टैक्स, और ये हमें बरी कर देंगे आगे चलने के लिए। अब आगे क्या लिखा है, इन्होंने कहां से ले लिया डंगा? इन्होंने जो मंत्र लिए हैं कौन से ले रखे हैं? कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, और कहते हैं ना राधा स्वामी ये कौन बाजोड़िया।
ओंकार निरंकार ज्योत निरंजन और सोहम और सतनाम। बताओ, ओंकार काल का और निरंकार काल का, ज्योत निरंजन काल का, सोम का इन्हें पता ही नहीं ये मंत्र कहाँ से आया, किसका है, ये देने के अधिकारी भी नहीं है। और सतनाम, सतनाम का इनको पता नहीं सतनाम है कौन सा, सतनाम दो अक्षर का मंत्र है। अब यहाँ इन्होंने इसी परमात्मा की वाणी में आगे ये सारे हैं कि डाकनी का साकनी सबको वो करे ऐसे, और आगे ओंकार निरंकार इसके अंदर लिखा हुआ परमात्मा ने फिर लास्ट में ये बताया है कि ये जो जहां तक हमने इन कमलों से बरी होना है वो मंत्र ये है, बाकी ये काल की व्यवस्था है। ये ज्योत निरंजन निरंकार ओंकार, इनको अलग से जाप नहीं करना, इस विधि से जो सूक्ष्म वेद में लिखा है वो जाप करना। जैसे आप भक्ति बोध पढ़ते हो डेली, इसमें गरीबदास साहिब को परमात्मा मिले थे, उनको यथार्थ ज्ञान दिया। इसमें एक ब्रह्मवेदी है और उस ब्रह्मवेदी के अंदर भी जो का तो GOD गिवन स्पिरिचुअल नॉलेज है, जो KABIR SAHIB की वाणी में दास ने आपको पढ़ कर सुना। यह देखिएगा ब्रह्मवेदी, ये भक्ति बोध में आप डेली पढ़ते हो। और यहाँ ब्रह्मवेदी मूल चक्र गणेश वासा रक्त वर्ण जहाँ जानिए और किलियम जाप कुलीन तद सब शब्द हमारा मानिए। स्पष्ट किया कि इस, इसका जाप कीजिए। स्वाद चक्र ब्रह्मादि वासा जहाँ सावित्री ब्रह्मा रहे, कति सिंपल करके लिखा है। ओम जाप जप तंसा ज्ञान योग सतगुरु कहे। नाभि कमल में विष्णु विशंबर जहाँ लक्ष्मी संग वास है, हरियम जाप जपन तंसा जानत बिरला दास है। हृदय कमल महादेव देव सत देवम सती पार्वती संग है, सोहम जाप जपन तंसा ज्ञान योग फल रंग है। कंठ कमल में बसे अविद्या ज्ञान ध्यान बुद्ध नाश ही, लील चक्र मदकाल कर्मम आवदम को फांसी। अब यहां आपको स्पष्ट हो गया कि मूल मंत्र कौन से हैं। अब ये तो सूक्ष्म वेद में लिखा है कि हमने जब यहां तक पहुंचना है, इसके बाद त्रिकुटी पर जाएंगे। फिर त्रिकुटी पर जाने के बाद ये मंत्र दो अक्षर के मंत्र का काम शुरू होगा। अब जैसे यही राधा स्वामी वालों का एक ग्रंथ है संत मत प्रकाश भाग चार, इसमें आपको दिखाते हैं कि सावण सिंह जी स्वयं कहते हैं सोए गुरु पूरा कहावे और दो अक्षर का भेद बतावे। हरि ने खुद पता नहीं ये पांचों नाम ये काल के जाप करें और पूरा गुरु वो होगा जो दो अक्षर का भेद बतावे। तो ये के किसे गुरु थे? नकली। ये देखिएगा, ये है संत मत प्रकाश भाग चार, ये कहां से छपा है?
महाराज सावन सिंह जी के विचार हैं ये। सेवा सिंह सेक्रेटरी राधा स्वामी सत्संग व्यास डेरा बाबा जयमल सिंह जिला अमृतसर, ये यहाँ से छपे हैं। मुद्रक है Sartaj printing press, Tanda road, Joshi road, Joshi stage, Jalandhar. यहाँ दो सौ इकसठ पृष्ठ आपको दिखाते हैं। दो सौ इकसठ पृष्ठ पे संत मत भाग प्रकाश चार के इन्होंने ये वाणी है कि उसकी शिवदयाल की अक्सर रूप निरखती चाली छोड़ दिया अब देश बिगाना। इसके ऊपर अब ये क्या अटकलबाजी कर रहा कि ये संसार सर है, अक्सर है वो ब्रह्म है। <laughs> अक्सर तो संसार है, अक्सर ये ब्रह्म है और नी अक्सर पार ब्रह्म है। ये जब ये सब ये संसार बना है तब हम इस महल दुनिया में गुजारा करते आ रहे, किंतु गुरु अब गुरु की कृपा से आत्मा इस महल को छोड़कर सतलोक को जा रही है। गुरु ग्रंथ साहिब में बड़े गहरे और गुप्त रहस्य हैं। एक स्थान पर आता है, सावन सिंह जी कह रहे हैं एक सम, एक समय आता है, बावन अक्षर लोक तेरे सब कुछ इनके माही, ये अक्षर खिर जाएंगे वो अक्षर इनमें नाही। आदि गुरु ग्रंथ साहिब के तीन सौ चालीस पृष्ठ पर ये वाणी लिखी है गुरु नानक देव जी की। अब ये डिफाइन कर रहा है सावन सिंह जी, बावन अक्षर संस्कृत भाषा के हैं, शायद ही कोई ऐसा ऐसी भाषा होगी जिसके बावन अक्षर हों। इस संसार का सारा मामला बावन अक्षरों में आ जाता है। पिंड अंड का हाल तो बावन अक्षरों में आ जाता है। आगे दो अक्षर और हैं जो पार ब्रह्म है, और इसके विषय में ग्रंथ साहिब में लिखा है, सोई गुरु पूरा कहावे, दो अक्षर का भेद बतावे, एक छुड़ावे एक लखावे, तो प्राणी निज घर को पावे। फिर कहते हैं, जे तू पढ़िया पंडित बिंदु अक्षर बिंदु नावा, प्रणवत नानक एक लंघाए जेकर सत समावा। ये गुरु ग्रंथ साहिब के इस पृष्ठ पे। फिर यदि तू गुणी हो ज्ञानी हो तो वे अक्षर बताओ। अब सावन सिंह जी डामाडोल आप प्रश्न कर रहा है कि वो अक्षर बताओ कौन से हैं। फिर ने कहो आगे जाकर पाओगे पार ब्रह्म, हम मरे पाछे पाओगे वे। देखो यदि तुम गुणी हो ज्ञानी हो वो, वो अक्षर बताओ। आप बताओ वे अक्षर पार ब्रह्म हैं। एक अक्षर ने तो दुनिया बनाई और एक ने सतलोक बनाया। और यही KABIR SAHIB कहते हैं, सावन सिंह जी कह रहे हैं, KABIR SAHIB की वाणी लिखी है गुरु ग्रंथ साहिब के इस पृष्ठ पर अंकित है परमात्मा की वाणी, उसमें से लेकर क्या लिखा है, कह कबीर अक्षर दो भाख और होगा खसम तलेगा राख। <laughs> देख इनके बुद्धि पर पत्थर पड़ रहा था। KABIR SAHIB की वाणी ले रहे हैं और आप कह रहे हैं वो अक्षर मिलेंगे पार ब्रह्म जाके। और KABIR SAHIB कहते हैं कहे कबीर अक्षर दो भाख, भाख माने बोल, इनका जाप कर इन दो अक्षर का, और इसकी इस दो अक्षर के नाम को, ये सतनाम है दो अक्षर का बनकर, जिसमें एक ओम है एक तत् है। गीता अध्याय नंबर सत्रह के श्लोक नंबर तेईस में ओम तत्सत, ये तीन मंत्र हैं। ओम ब्रह्म का, तत् ये उस अक्षर पुरुष का, और सत वो परम अक्षर ब्रह्म का, पूर्ण परमात्मा का। ये दो तो सांकेतिक है, तत् और सत, और ओम सीधा ही ब्रह्म का है। तो ओम और तत् ये सांकेतिक है, तत् ये दोनों मिलकर दो अक्षर का सतनाम बनता है। अब KABIR SAHIB तो सही कह रहे हैं कि कहे कबीर अक्षर दो भाख, इन दो मंत्र अक्षर के मंत्रों का जाप करे और होगा खसम तलेगा राख, यानी इनको प्रदान करने वाला यदि अधिकारी संत होगा, हमारा कृपा पात्र होगा तो तेरी रक्षा करे होगी तो मोक्ष प्राप्त होगा, और नकली से ये प्राप्त भी कर लिए तो कति लाभ नहीं होगा। इसका अर्थ ये है, कहे कबीर अक्षर दो भाख होगा खसम तलेगा राख। फिर कहते हैं गुरु नानक साहब जी कहते हैं एक अक्षर हर मन बसे नानक होत निहाल, इन दो तो न्यारा एक अक्षर और है, ये सारनाम है। आगे देखो, और गुरु नानक साहब जी क्या कहते हैं दो सौ बैसठ पर एक स्थान पर फिर गुरु साहब कहते हैं, ये सावन सिंह जी लिख रहे हैं अपने कर कमलों से, वेद कतेब सिमरत सब सासत इन पढ़िया मुक्त ना होई, एक अक्षर जो गुरुमुख जापे तिसकी निर्मल होई। <laughs> देखो ये थे ये गुरु नकली। अब नानक साहब जी की वाणी ले रहे हैं और नानक साहब जी कहते हैं एक अक्षर जो है ना, वो एक अक्षर भी इन सतनाम से हटकर जो सारनाम है वो भी गुरु से लेकर जाप करण का है। अरे ये नौका आगे मिलेंगे पार ब्रह्म मरे पाछे, ये तो पांचों नाम का गाटा जोड़ रहे सर, ओंकार रंकार ज्योत निरंजन सोम ठाक परमात्मा की वाणी से ले लिया, और सतनाम, सतनाम कोई मंत्र ही नहीं है। ये देखिएगा, वेद कतेब समर्थ सब सासत इन पढ़िया मुक्त ना हुई, इन वेद कतेबों के पढ़ने से मुक्ति नहीं हो सकती इन शास्त्रों से। एक अक्षर जो गुरुमुख जापे, वो सार नाम की तरफ से संकेत है, गुरु के मुख से लेकर जाप करे तिसकी निर्मल सोई, उसका मोक्ष होगा। और यू क्या कहता है, वह अक्षर आपके अंदर है, वो एक और, और पार ब्रह्म जाकर मिलेंगे। और ये संत क्या कह रहे हैं, जाप करना पड़ेगा। जिन महापुरुषों की वाणी को लेकर के यो ज्ञानी सावण सिंह जी और कैसा डंगा कर रहा है, स्पष्ट झूठ बोल रहा है, वाणी क्या कह रही है, अनुवाद क्या कह रहा है। तो ये है भाई वो, ये नो क्या करते हैं, हमारा ज्ञान तो वेदों और पुराणों से भी आगे का है, हमने इनकी जरूरत नहीं, हमारे परम धनी ने जो बोला सारा सत्य है। ये सारी बकवास घटा के इनके परम धनी ने।
आगे देखो, ओए वह अक्सर आपके अंदर है, इसी एक के बारे में कहे, और पार ब्रह्म जाकर मिलेगा। वह है यह धर्म हमारा धर्म नहीं है, जात हमारी जात नहीं है, देश हमारा देश नहीं, हमारा देश सचखंड है, हमारी जात सतनाम है। देखो, और हमारा धर्म सतपुरुष है। यह पराया देश छोड़कर आत्मा अपने देश को जा रही है। अब आत्मा पुराने महल को जिसमें लाखों जन्म रही छोड़कर सतनाम में जा रही है। <laughs> सतनाम में जा रही है भैया, सतलोक का बीरन सतनाम कहने। फिर क्या कह रहे हैं कि अंदर शब्द के दर्जे हैं, ओम शब्द, सोहम शब्द और सत शब्द। देखा, मोती मुक्ता दर्शत नाही, ये जग है सब अंदरे, दिखत के तो नैन चश्मे इनका फेरा मोतिया बंदरे। ओरिजिनल मंत्रों के ऊपर के घूम रहे हैं और ये गाटा क्या बजोड़ रहे हैं। पांच नाम जाप करते ओंकार रंकार, ये है वो मंत्र। और सत छुपने में भी छींट नहीं लगी, वो सार शब्द की तरफ संकेत है। अब वो सतनाम क्या चीज है, दो अक्षर का कौन सा मंत्र है? नामा छिपा ओम तारी, पीछे सोहम भेद विचारी, सार शब्द पाया जद लोई, आवागमन बहुड़ ना होई। नामदेव एक छिपी जाति में महापुरुष हुए हैं। पहले ओम नाम के जाप करा करते, उसी को फाइनल मान रहे थे। परमात्मा स्वयं आए, जो उनकी लीला है, उनका विधान है, उनके गुण हैं, अच्छी आत्मा को मिलते हैं। तो नामदेव जी से मिले, उनको सारा ज्ञान समझाया। फिर उनको वो दूसरा मंत्र जब दोनों अक्षर मिला के दिए सतनाम बना के, तो कहते नामा छिपा ओम तारी, पहले ओम की लो लगा रखी थी नामदेव छिपा ने, और पीछे सोहम भेद विचारी, सार शब्द पाया जद लोई, आवागमन बहुर ना होई। धर्मदास जी भी अपनी वाणी में KABIR SAHIB ने धर्मदास जी को यही मंत्र दिया था, दो अक्षर का। और गरीबदास जी को परमात्मा स्वयं मिले थे, उन्होंने अपनी मर्त वाणी में कहा है, राम नाम जप कर थर होई, ओ हम सो हम मंत्र दोई। ये सतनाम है दो अक्षर का। और घीसादास साहिब जी कहते हैं, ओम सो हम जप ले भाई, राम नाम की यह कमाई। लेकिन ये जपना कैसे है? अधिकारी से प्राप्त होकर फिर इसके सिमरन की विधि है।
अधिकारी से प्राप्त होकर ही ये सिमरन होगा तो ये सतनाम मोक्ष देगा। अब पहले परमात्मा ने इनको कहा था कि धर्मदास मेरी लाख दुहाई और यो सार शब्द की तबार ना जाई। ये सार नाम और सतनाम इसका कति छींट भी नहीं लगनी चाहिए, किसी को बताना नहीं। जैसे आदरणीय नानक साहिब जी को परमात्मा मिले, सचखंड लेकर गए और फिर उनको सारे परिचित करा दिया कि अभी इस ज्ञान को बोल दो, सुना दो, लिखे जाएंगे ये, लेकिन अभी बताना नहीं, समय आएगा। इससे पहले अगर आपने बता दिया तो काल के दूता का हाथ लग जाएगा। काल ने कहा था कि बारह नकली पंथ चलाऊंगा तेरे नाम ते, सतलोक सचखंड सतपुरुष के नाम ते, और उन नकलियों जितने भी पंथ चलेंगे सब में ज्ञान तो होगा सतपुरुष और सतलोक का, और नाम होंगे मेरे सत्र के, तो वो सारे के सारे मेरे ही उसमें फंसे रहेंगे। तब परमात्मा ने कहा था कि ठीक है, चौथा युग जब कलयुग आई तब हम अपना अंश पठाई, और काल फंद छूटे नरलोई, सकल सृष्टि प्रवानिक होई, घर घर देखो बोध विचारा, सतनाम सब ठोर उचारा। कलयुग बीते पचपन सौ पाचा, जब मेरा वचन होगा साचा, कलयुग बीत जावे जब एता, और सभी जीव परम पुरुष पद चेता। परमात्मा ने काल से कहा था कि तू कर ले जो करना है, फिर हम ऐसे समय पर अपना दास भेजेंगे और उसको ऐसा नाम दूंगा सतनाम, और उस समय तक तेरे काल के दूत जो कुछ भी कहना सुनना सारा कह सुन लिया होगा और उनकी किताबें बन गई होंगी। फिर वो मेरा दास जाएगा, सदग्रंथ प्रमाणों से प्रमाणित करके मेरे बच्चों को सत्य और असत्य का निर्णय करके दिखावेगा और पूरा विश्व मेरे गुण गावेगा। KABIR SAHIB ने छह सौ वर्ष पहले कहा था। आदरणीय गरीबदास साहिब जी को परमात्मा मिले, उनको सचखंड लेकर गए, वापस छोड़ा। आदरणीय धर्मदास साहिब जी को परमात्मा मिले, सचखंड लेकर गए, फिर वापस छोड़ा। आदरणीय मलूकदास साहिब जी को परमात्मा मिले, सचखंड लेकर गए, फिर वापस छोड़ा। आदरणीय दादू साहिब जी को, आदरणीय गरीबदास साहिब जी को, आदरणीय घीसादास साहिब जी को, और अन्य भी जैसे नामदेव जैसे महापुरुष को मिले, तो उन्होंने वही मंत्र उनको बताया और उसका प्रमाण आपको अन्य महापुरुषों की वाणी से तो मौखिक बता दिया, प्रमाणित भी करूंगा, दिखाऊंगा आपको कभी गुरु ग्रंथ साहब के अंदर। अब आपको गुरु नानक साहिब जी ने कौन सा नाम जाप किया था, वो सतनाम कौन सा है, दो अक्षर का।
जिसके विषय में सावन सिंह जी परिचित नहीं कि सोए गुरु पूरा कहावे, दो अक्षर का भेद बतावे। तो ये दास बताओगा दो अक्षर का भेद, और किस किस महापुरुष ने वो दो अक्षर का जाप किया, देखिएगा। ये है जन्म साखी भाई बाले वाली, सब तो वड्डी भाई बाले वाली जन्म साखी, doctor Jawahar Singh Kirpal Singh and company. ओम सतगुरु प्रसादी ई जन्म साखी अज तक छप चुकियां नालों वड्डी है, सब तो वड्डी ते पुरातन है भाई बाले वाली जन्म साखी। श्री गुरु नानक देव जी दी पंजे साहिब, पंजे साहिब दी साखी तो ते सदा दसां पातशाह दे जीवन समेत मुकम्मल साखियां हन। Doctor Jawahar Singh Kirpal Singh and company. प्रकाशक हैं पुस्तकां वाली गली नंबर आठ, बाग रामानंद अमृतसर, ये यहाँ से छपी है। इसके हम आपको ले चलते हैं समुद्र की साखी पर। ये समंदर दी साखी, ये है समुद्र दी साखी, और पाँच सौ सैंतालीस पृष्ठ पे बाला संधू, बालाजी कह रहे हैं, बाला संधू वाच, जैसे गीता में लिखा होता है ना भगवान वाच, बाला संधू वाच, बालाजी बता रहे हैं, ताते हे गुरु अंगद जी, जद गुरु नानक जी अजीते कोलों अजीते पासों विद्या होए ता मर्दाने किहा सच्चे पातशाह जी असां समंदर ता देखिया पर लंका ना देखी जिसे राम जिथे रामचंद्र जी चढ़ाई की है। ता गुरु नानक जी कहा कि चलो भाई बाला ते मर्दाना तुहानू रंज नहीं करना, अखी मीटो ਜਾਂ अखी मीट के अखी खोलियां ता समंदर दे कंडे किनारे खड़े होए ते आखण लगे बाला ते मर्दाना मेरे पीछे पीछे चले आओ, मुखों वाहिगुरु वाहिगुरु कहंदे आओ, ते आगे आगे गुरु जी और तुर पए जैसे धरती ऊपर तुरदे सन उसी तरह समंदर ऊपर तुरन पए और जहाँ चले जावण ता पीछे बाला ते मर्दाना जावण ता मर्दाने विचार कीती कि गुरु नानक देव जी ओम सोहम जपदे जांदे हन।
ता मर्दाना भी ओम सोहम लगा जपण, लगा गोते खावण, ता गुरु नानक जी देखण, ता मर्दाना गोते खांदा है, ता गुरु जी किहा मर्दाना गुरु जी करनी वल नहीं देखना, गुरु दे बचना पर चलना चाहिए, तू मर्दाना उहे आख जो असा आखिया है। ता मर्दाना फिर लगा वाहेगुरु वाहेगुरु कहण, ता फिर जल ऊपर उसे तरह तुरन लगा। धर्मदास मेरी लाख दुहाई, ये मूल ज्ञान कहीं बार न जाई। मूल ज्ञान बाहर जो पढ़ी, तो बिचली पीढ़ी हंस न तरही। मूल ज्ञान तू तब तक छुपाई, जब तक द्वादश पंथ ना मिट जाई। अब इन सब पंथों की जड़ दिखा दी दास ने, क्या क्या ये मसाला ले रहे हैं, वास्तविकता क्या है, महापुरुषों की जिनकी वाणी लेकर ये गुणगान किया करते उसके विपरीत ज्ञान दे रहे, तो ये सब खत्म हो चुके हैं। खत्म ना होते जवाब देते, रामपाल झूठ बोल रहा है तो रामपाल सत्य बोल रहा है, तो वो सब झूठे हैं, वो फेल हो चुके। अब ये तो आपने पंजाबी वाली पढ़ी, अब हिंदी और सुना दिखाते हैं, कई वक्ता का डाउट रह जाएगा कि भाई हमने पंजाबी तो आती नहीं। देखो ये भाई बाले वाली श्री गुरु नानक देव जी की जन्म साखी, भाई चतर सिंह जीवन संघ अमृतसर, भाई बाले वाली श्री गुरु नानक देव जी दी जन्म साखी, पंजे साहिब और दस बादशाह का जीवन संपूर्ण साखियां सहित दर्ज है। प्रकाशक चतर सिंह जीवन संघ अमृतसर, और ये यहाँ से छपी है 2008 का लेटेस्ट। प्रकाशक है भाई चतर सिंह जीवन सिंह, बाजार माई सेवा अमृतसर, फोन फैक्स ये इनके सारे कुछ लिखे। और मुद्रक हैं जीवन प्रिंटर्स अमृतसर, फोन नंबर इतना इतना। इसके आपको पाँच सौ उनसठ पृष्ठ पर अंकित है, वो दिखाते हैं। समंदर दी साखी पाँच सौ उनसठ पृष्ठ पे, साखी समंदर की, साखी समंदर की। एक दिन मर्दाने ने कहा, हे महाराज, मेरा मन चाहता है कि समंदर में जो लंका है वहां का भ्रमण किया जाए। गुरुजी ने कहा, अच्छा, आप आ, लोग अपने नेत्र बंद करो। जब मैं और मर्दाने ने नेत्र बंद करके एक क्षण भर पीछे खोले, तब हम लोग गुरुजी के साथ महान समुंदर के तट पर खड़े थे। अब गुरुजी ने कहा कि तुम लोग समुंदर के तल पर वाहेगुरु जाप करते करते पैदल चले आओ। हे गुरु अंगद देव जी, हम लोग गुरु जी के पीछे पीछे उसी प्रकार जा रहे थे जैसे सूखी धरती पर चला जाता है। आगे आगे गुरुजी ओम सोहम जाप करते चले जा रहे थे। तब मर्दाने ने सोचा कि हम भी ओम सोहम का जाप क्यों ना करें। तब मर्दाना भी ओम सोहम की रट लगाने लगा। बस वह लगा गोते खाने। गुरुजी ने पीछे देखा तो हंसकर कहने लगे कि मर्दाना, शिष्य का धर्म है कि वह गुरु के बताए मार्ग पर चले, इसलिए तू वाहे गुरु ही जप, तेरा इसी में कल्याण है। जब मर्दाने ने वाहे गुरु नाम की रट लगाई, तब फिर पूर्व की तरह पर, पूर्व प्रकार पानी पर चलने लगा। सोए गुरु पूरा कहावे, दो अक्षर का भेद बतावे। अरे राधा स्वामी वालों ने कौन समझावे, तुम्हारे पास तक कौन नहीं, वह दो अक्षर इस दास के पास है। अब ये, ये एक विचारणीय विषय है कि नानक साहिब जी ने किसी भी सिख को ये दो अक्षर का मंत्र जाप करने का आदेश नहीं दिया। उन्होंने वाणी बता दी, वाहे गुरु वाहे गुरु करते रहो, परमात्मा में इनकी आस्था बनी रहेगी। वाणी का पाठ शुरू करवा दिया, धर्म पुण्य शुरू करवा दिया, तो इससे इनको मनुष्य जन्म मिलता रहा। इससे मानव को मोक्ष नहीं हो सकता था। अब मोक्ष होगा ईब इस, इस जो प्राइम टाइम आ गया, यो भक्ति काल आ गया, भक्ति का समय आ गया, जो बिचली पीढ़ी शुरू होगी उन्नीस सौ सतानवे तक। भगवान ने आकर दास को संकेत कर दिया, आदेश दे दिया कि सो खोल दे पिटारा, ये भंडार खोल दे मेरे बच्चों के लिए, अब समय आ गया, मैं आप देख लूँगा इनको। तो अब ये दो मंत्र का अक्षर का मंत्र ये है भाई, लेकिन तीसरे की छींट भी नहीं लागने दूँ आपके, सिर्फ उसी को मिलेगा वो जो अधिकारी हो जाएगा। अब ये एक विचारणीय विषय इन महापुरुषों ने, ये इनको कहते हैं दृढ़ भक्त, जो आदेश हो गया भगवान का फाइनल, नहीं बताया किसी को, ये मंत्र की छींट नहीं लागने दिया आज तक। स्वयं जाप करते थे नानक जी, तो जिस मंत्र से नानक साहिब जी का मोक्ष हुआ उसी से आपका और हमारा होगा। और यही प्रमाण आपको जिन महापुरुषों को परमात्मा मिले और उनको उन्होंने वही मंत्र बताया और उसी को प-, प-, जाप करके वो सतलोक गए। तो वो कंप्लीट कोर्स इस दास के पास है, आओ और अपना कल्याण कराओ।
पुणात्मा सौभाग्य आपका, धन आपके माता पिता जिनसे जन्म हुआ। ऐसे समय मानव शरीर और ये अनमोल रतन कदे सपने में बिना सोचा होगा आपने, ऐसा ज्ञान कभी हमें मिलेगा। सतगुरु आए दया करी ऐसे दीन दयाले, बंदी छोड़ ब्रतास का जगनी प्रतिपाले। परमात्मा आए दया करी, गुरु बिन काहू न पाया ज्ञाना, जो थोथा भुसड़े मूड किसाना। गुरु बिन वेद पढ़े जो प्राणी, समझन सौर रहे अज्ञानी। आज तक उन महापुरुषों को छोड़कर जिनको भगवान मिले थे, बाकी कंप्लीट सबके सब अज्ञानी थे, इनको कोई ज्ञान नहीं था भक्ति मार्ग का। आज आप बने हो वो ज्ञानी दास से ज्ञान सुनकर अब पूरे विश्व का कल्याण होगा, भगवान का आदेश है। अब आप सुनिएगा।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal ji महाराज जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
सर क्या शुभ नाम है आप जी का?
जी, दास का भूदेव दास नाम है।
सर कहाँ से आए आप?
ग्राम मंडौरी, कस्बा नहटौर के पास, डिस्ट्रिक्ट बिजनौर में पड़ता है, तहसील धामपुर।
सर परम संत सतगुरु रामपाल जी महाराज की शरण में आने से पहले आप कौन सी भक्ति करते थे?
जी, मैं पहले रविदास जी की भक्ति करता था, नामदान नहीं ले रखा था।
तो जो भक्ति आप रविदास जी की करते थे वो भक्ति कैसे करते थे आप?
जैसे एक दो बाणी किताब से याद कर रखी थी, ऐसे ही घर पे बैठ के उनका उच्चारण करता था।
तो जो वाणियाँ आप पढ़ते थे, उनका उच्चारण करते थे, उससे आपको क्या लाभ मिलता था?
वैसे कोई किसी तरह का ऐसा लाभ तो नहीं मिल पाया भक्ति करने से।
सर परम संत सतगुरु रामपाल जी महाराज की शरण में आप कैसे आए?
जी, यहाँ तो मैं ऐसे अचानक आया कि एक रोज मैं टीवी का बटन खोल रहा था, अचानक ये चैनल पे जो गुरु महाराज जी का सत्संग चल रहा था, अचानक जैसे ही मैंने खोला तो ये सत्संग आ रहा था। मैंने शुरू में सत्संग सुना तो सत्संग सुनते ही उसी दिन मेरी जो है बुद्धि कुछ दूसरी तरफ घूम गई, क्योंकि इस तरह के सत्संग सुनने की मेरी काफ़ी दिनों से इच्छा बनती थी, लेकिन कहीं से किसी संत का भी इस तरह का कोई सत्संग सुन नहीं पा रहा था, ना ही मिल पा रहा था। अचानक मुझे उस रोज़ ये सत्संग मिल गया और उसके बाद मैंने जो है हर रोज़ शाम को जैसे बिजली आती थी तो मैं अपने टीवी पे ये सत्संग सुनने के लिए जाता था। तो कई बार सत्संग सुना, सुनते सुनते फिर मैंने अपने मन में ये धारणा कर ली कि संसार में जो है अगर कोई ज्ञानी संत हैं तो ये हैं, नहीं तो संसार के अंदर कोई संत नहीं है। और मैं पिछले महीने जो है यहाँ आया और यहाँ आके जो है मैंने नामदान ले लिया।
सर, परम संत सतगुरु रामपाल जी महाराज से नाम उपदेश लेने के बाद आपको क्या लाभ मिला?
जी, मुझे सबसे बड़ा लाभ तो यह है कि जिस जिस तरह की भक्ति के लिए मैं काफ़ी समय से जो है परेशान था, घूमता फिर रहा था, धक्के खा रहा था, तो मुझे सबसे पहले तो ये यहाँ जो ज्ञान प्राप्त हुआ है ये अभी तक भी इतना भटकने के बाद भी कहीं से मिल नहीं पा रहा था। जिस तरह का ज्ञान यहाँ आके हुआ, तो ये तो एक ऐसा ज्ञान है कि संसार में ऐसा ज्ञान किसी के पास था ही नहीं। और जगह भी मैंने जाने की प्रेरणा भी की और ये भी कोशिश की कि मैं कहीं से सत्संग भी ले लूं, लेकिन मुझे कहीं से भी जो है जच नहीं पाया कि कहीं पे ऐसी चीज़ें हैं जिस तरह की जो है इन सदगुरु महाराज जी के ज्ञान से प्राप्त हुई। और मैं यहाँ से पहली बार जब आया था तो ज्ञान गंगा लेके गया था। मैंने, मुझे एक महीना हो गया तब से मैं उस किताब को जैसे जैसे पढ़ता जा रहा हूँ उसके अंदर से जो ज्ञान प्राप्त हो रहा है, तो मैं तो इतना समझ रहा हूँ कि पूरे संसार में भी अभी किसी भी संत ने या किसी भी ऋषि मुनि ने या जितने भी हमारे भगवान हुए हैं, किसी ने भी इस तरह के ज्ञान को जो है इस तरह से सच्चाई के रूप में नहीं दर्शाया कि जिस तरह से हमारे प्रभु जी ने हमारे इन स्वयं भगवान जो प्रकट हुए हैं। मैं तो स्वयं भगवान मान के चल रहा हूँ कि ये इस भारत में जो है यहाँ भगवान के रूप में ही प्रकट हुए हैं, भगवान ही हैं। नहीं तो ऐसा ज्ञान एक साधारण मनुष्य या ऋषि मुनि ने आज तक नहीं दे पाया और ना ही संभावना थी कि कोई इस तरह का ज्ञान यहाँ प्रदान कर देगा।
सर, भक्त समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं आप?
मैं तो भक्त समाज को यही संदेश देना चाहता हूं कि अभी भी समय है, जो भक्त नहीं समझ पा रहे हैं और गुमराह हो रहे हैं, कुछ दूसरे लोगों के चक्कर में जो है अपने को गुमराह समझ रहे हैं, अगर प्रभु की तरफ जाना है या प्रभु की प्राप्ति करनी है तो ये एक अनमोल मौका है कलयुग का। ये आखिरी ऐसा वक्त है कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जितने भी मनुष्य यहाँ आके अपना कल्याण करा लें, इससे बेहतरीन मौका आएगा नहीं, नहीं तो फिर लख चौरासी में आदमी चला जाएगा और पता नहीं बाद में दोबारा यहाँ प्रभु प्रकट हो भी या ना हो, कोई विश्वास नहीं है। तो भगत समाज से मेरी प्रार्थना है कि Satlok Ashram बरवाला में आए और संत शिरोमणि रामपाल जी महाराज से नामदान प्राप्त करें और अपना कल्याण कराएं।
धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal ji महाराज जी के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jagatgururampalji.org। Sant Rampal ji महाराज जी के शुभ आशीर्वाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी ज्यादा नाम दीक्षा केंद्र हैं, जिन पर Sant Rampal ji महाराज जी द्वारा ऑनलाइन निशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। अपने नजदीकी नाम दीक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें eight two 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 eight eight zero five four one.